सो है गाइस अगर आपके पास अभी तक कोई भी credit card नहीं है, आप credit card के लिए अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन कोई भी बैंक आपको credit card नहीं दे रहा है, आपका सिविल स्कोर काफ़ी ज़्यादा डाउन है, या यूँ कहें कि आपका जो सिविल स्कोर है वो ज़ीरो सिविल स्कोर है और आपको ऐसे में कहीं से credit card नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ पर बिना किसी इनकम प्रूफ के सिर्फ़ दो हज़ार रुपए का एफडी कर कर one card credit card को ले सकते हैं, जिससे कि आपका सिविल स्कोर भी बन जाएगा और सिविल स्कोर बनने के बाद आप किसी भी बैंक का जो credit card है उसको आप ले सकते हैं। सो आज के इस वीडियो में आपको one card credit card apply करने का step by step complete process बताऊँगा, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे चैनल पे आपको हमेशा इसी तरह की वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं।
One card credit card apply करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से one card metal credit card ये जो एप्लीकेशन है इसको आपको इंस्टॉल करना होगा। इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आप इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको इसका इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस तरह से करेंगे तो जो भी इसका डिटेल्स है आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं जीरो ज्वाइनिंग फीस, यानी इसके लिए आपको कोई भी ज्वाइनिंग फीस देने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे नीचे आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपना फोन नंबर डालेंगे, उसके बाद गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, तो उस ओटीपी को आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका ओटीपी ले लेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो आपका ये कार्ड है ये भी देखने को मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे तो एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा स्टार्ट एप्लीकेशन का, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे जीमेल अकाउंट से साइन अप करना होगा। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी आपके जीमेल अकाउंट यहाँ पे मोबाइल में लॉगिन होगा वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ पे आप उसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपका जो ईमेल है वो यहाँ पे वेरीफाई करेगा, आपको कुछ टाइम यहाँ पे वेट करना होगा। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको ऐप पिन सेट करने के लिए आएगा, तो यहाँ पर आप फोर डिजिट का कोई भी पिन यहाँ पे सेट करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पे जीरो जीरो कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे पिन को सेट करेंगे। उसके बाद अगर फिंगरप्रिंट आपके मोबाइल में दिया हुआ है, फिंगरप्रिंट को इनेबल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे टिक करेंगे, उसके बाद कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे अब आपको कुछ अपनी डिटेल्स डालनी होंगी। सबसे पहले यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम डालेंगे जो भी आपके पैन कार्ड पर है, उसके बाद लास्ट नेम डालेंगे। यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे जेंडर को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद कंफर्म करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको अपना करंट एड्रेस डालना होगा कार्ड डिलीवरी के लिए, यानी कि जहाँ पर अभी आप रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपने हाउस या फ्लैट नंबर या बिल्डिंग का नाम डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे एरिया का नाम डालेंगे, यहाँ पे लैंडमार्क डालेंगे।
यहाँ पे जो भी आपको एड्रेस पूछ रहा है, यहाँ पे आपके एरिया का पिन कोड पूछ रहा है, सारा आपको एड्रेस यहाँ पे डालना होगा। तो हमने यहाँ पे अपने सारे एड्रेस को डाल लिया है। अब आपको यहाँ पे कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद गाइस यहाँ पे पैन कार्ड का डिटेल्स डालना होगा। तो यहाँ पे अपने पैन कार्ड का नंबर डालेंगे, दोबारा से डालेंगे, उसके बाद कंफर्म करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपका सारा डिटेल्स आ जाएगा, इसको आप कंफर्म करेंगे। यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन मिलेगा, आप यहाँ पे टिक करेंगे, उसके बाद कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो जो आपका डिटेल्स है वो यहाँ पे फेच करेगा, आपको कुछ टाइम वेट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो जो आपका एप्लीकेशन है वो यहाँ पे प्रोसेस लेगा। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो हमको जो credit card है वो यहाँ पे एफडी वाला यहाँ पे ऑफर किया गया है, यानी कि हमको यहाँ पे एफडी करना होगा। यहाँ पे देखेंगे तो जो भी आप एफडी करेंगे उस पे यहाँ पे 7.1 परसेंट का आपको इंटरेस्ट मिलेगा। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जितना का आप एफडी करेंगे उतना का ही आपको यहाँ पे इस कार्ड में लिमिट मिलेगा। अगर आप यहाँ पे एक लाख का यहाँ पे एफडी करते हैं तो इस credit card में आपको एक लाख का लिमिट मिलेगा। और अगर आप कम से कम दो हजार रुपए की एफडी करते हैं तो इस credit card में आपको दो हजार रुपए की लिमिट मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे नीचे देखेंगे तो आपको और भी इसकी डिटेल्स दी गई हैं, आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको एफडी अमाउंट डालने के लिए आएगा, आप कितना का यहाँ पे एफडी करना चाहते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जी, अगर यहाँ पे आप 2000 की एफडी करते हैं तो यहाँ पे आपको 2000 का लिमिट मिलेगा credit card में, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और अगर यहाँ पे बीस हजार का कर सकते हैं, अगर पचास हजार करते हैं तो इसमें आपको मेटल कार्ड मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो एफडी का इंटरेस्ट आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे 2000 का अमाउंट डाला है तो मुझे यहाँ पे 6.4 परसेंट का एफडी इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है। क्रेडिट लिमिट देख सकते हैं मुझे 100 परसेंट दिखाया जा रहा है। और यहाँ पे देखेंगे तो टेन्योर भी दिखाया जा रहा है एक साल के लिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे जितना का आप एफडी करना चाहते हैं वो अमाउंट आप यहाँ पे डालेंगे। जैसे कि मान लीजिए अगर हमको एक लाख का करना है तो हम यहाँ पे एक लाख डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको कंफर्म एफडी अमाउंट का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको एफडी का अमाउंट इंटर करना होगा जितना का आप एफडी करना चाहते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे एक लाख रुपए इंटर कर कर यहाँ पे ओके किया तो अब यहाँ पे देख सकते हैं जो हमको लिमिट मिल रहा है वो एक लाख का ही यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे बताया भी जा रहा है कि हमको यहाँ पे मेटल कार्ड दिया जाएगा। तो यहाँ पे जितना का आपको एफडी करना है उतना अमाउंट यहाँ पे डालेंगे और जितना आप अमाउंट डालेंगे उतना ही आपको क्रेडिट लिमिट भी मिलेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे कंफर्म एफडी अमाउंट के ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो कांग्रेचुलेशंस कर कर आ चुका है और यहाँ पे देखेंगे तो हमारी जो लिमिट यहाँ पे अप्रूव हुई है वो एक लाख रुपए की हुई है, ठीक है। यानी कि आप जितना का एफडी करेंगे उतना का ही आपको यहाँ पे लिमिट मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे एक लाख डाला था तो हमको एक लाख का लिमिट अप्रूव हुआ है। आप यहाँ पे गेट one card के ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो अब यहाँ पे कुछ और आपको अपनी डिटेल्स देनी होंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले अपने मदर का फर्स्ट नेम डालेंगे, उसके बाद लास्ट नेम डालेंगे, यहाँ पे अपने फादर का फर्स्ट नेम डालेंगे, लास्ट नेम डालेंगे। नेशनलिटी में आप यहाँ पे इंडियन सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको और भी अपनी डिटेल्स देनी होंगी। यहाँ पे मैरिटल स्टेटस आप सेलेक्ट करेंगे, यानी आप मैरिड है, अनमैरिड है, अदर है, जो भी यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे।
ऑक्यूपेशन यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, यानी कि आप सैलरीड पर्सन है, किसी कंपनी में काम करते हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड है, आपका खुद का शॉप है तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अगर आप स्टूडेंट है तो स्टूडेंट को सेलेक्ट करेंगे, अगर आप रिटायर हैं तो रिटायर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना प्रोफेशन सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका प्रोफेशन है उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पर आपको अपनी एनुअल इनकम डालनी होगी, यानी आप सालाना कितना कमाते हैं वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन पूछ रहा है, अगर है तो यस, नहीं तो नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे इनवाइट कोड पूछ रहा है, ये ऑप्शनल है, आप इसको छोड़ दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो जो one card है ये यहाँ पे लोकेशंस की परमिशंस मांग रहा है। यहाँ पे आप एक्सेस वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे विल यूजिंग द ऐप, ये जो ऑप्शन है आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आ चुका है योर कार्ड इज रेडी. यहाँ पे देख सकते हैं हमको जो क्रेडिट लिमिट मिली है यहाँ पे देख सकते हैं एक लाख रुपए की मिली है। और यहाँ पे ये देख सकते हैं यहाँ पे स्मार्ट यहाँ पे जो बैंकिंग बाय यहाँ पे देख सकते हैं एसबीएम बैंक है, इनके द्वारा ये लिमिट हमको दी जा रही है, ठीक है। यहाँ पे आपको बेनिफिट्स देखने को मिल जाएगा, जैसे कि सिक्स पॉइंट यहाँ पे फोर परसेंट का इंटरेस्ट रेट हमको इस एफडी पे मिलने वाला है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे नीचे आपको टर्म एंड कंडीशंस मिलेगा, आप इस पर यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू के ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद गाइस अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको अपनी एक सेल्फी यहाँ पे देनी होगी। तो यहाँ पे आप स्टार्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अपनी यहाँ पर एक सेल्फी को क्लिक करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे सेल्फी अपनी ले लेते हैं। जैसे आप अपनी सेल्फी यहाँ पे अपलोड करेंगे उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स दी गई हैं, जैसे कि यहाँ पे जो आपका एफडी अमाउंट होगा वो आपके इसी बैंक अकाउंट से यहाँ पे डेबिट होगा, जो बैंक अकाउंट अभी आप यहाँ पे ऐड करेंगे, ठीक है। तो आप इसको पढ़ेंगे, उसके बाद गेट इट करेंगे। गेट इट करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे डालना होगा। सबसे पहले यहाँ पे आप अपने बैंक अकाउंट का नंबर डालेंगे, उसके बाद दोबारा से अकाउंट नंबर को डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे आईएफएससी कोड डालेंगे। आईएफएससी कोड डालकर गाइस जैसे आप कंटिन्यू करेंगे उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो हमारे बैंक अकाउंट में यहाँ पे एक रुपया यहाँ पे सक्सेसफुल डिपॉजिट किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं आपके भी यहाँ पे अकाउंट में एक रुपया यहाँ पे डिपॉजिट किया जाएगा बैंक अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए। उसके बाद यहाँ पे आप कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो पेमेंट करने के लिए आएगा, तो यहाँ पे आपको पेमेंट को कंप्लीट करना होगा। जितना का आप एफडी कर रहे हैं वो अमाउंट आपको यहाँ पे शो होगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिलेगा, इस पेमेंट को आप कैसे करना चाहते हैं, यूपीआई से करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं, तो हम यूपीआई से करेंगे, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो आपसे ये आपकी यूपीआई आईडी पूछेगा, तो यहाँ पे अपनी यूपीआई आईडी को डालेंगे। उसके बाद पे यूजिंग यूपीआई वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे जो आपका यूपीआई एप्लीकेशन होगा उस पर पेमेंट का रिक्वेस्ट जाएगा, तो आपको उसको यहाँ पर पे करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पे पेमेंट कर लेते हैं। हमारे यूपीआई एप्लीकेशन पे नोटिफिकेशन आ चुका है। जैसे आप यहाँ पर अपने पेमेंट को कंप्लीट करेंगे, अब यहाँ पर आपको फोर डिजिट का यहाँ पे लॉगिन पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट करना होगा, तो यहाँ पे आप फोर डिजिट का लॉगिन पासवर्ड को क्रिएट करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो एफडी में नॉमिनी ऐड करने के लिए आएगा, तो जिसको आप नॉमिनी बनाना चाहते हैं उनका यहाँ पे रिलेशनशिप सेलेक्ट करेंगे, उनका डिटेल्स डालेंगे।
उसके बाद ऐड नॉमिनी के ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। अगर आप नॉमिनी नहीं ऐड करना चाहते तो लेटर भी कर सकते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको अपना नाम कंफर्म करना होगा, यहाँ पे आप कंफर्म करेंगे। उसके बाद यहाँ पे दोबारा से कंफर्म करिएगा। कंफर्म करने के बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो थोड़ा सा लोडिंग लेगा, आपको कुछ टाइम वेट करना होगा। तो गाइस अगर आपका सिविल स्कोर काफी ज्यादा डाउन है, लो है और अगर आपको credit card नहीं मिल रहा, आप credit card लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर एफडी कर कर credit card को ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर गाइस ऐसा जरूरी नहीं है कि आप एक लाख रुपए का ही एफडी कर कर इस credit card को लें। आप यहाँ पर कम से कम दो हजार रुपए की भी एफडी कर कर इस credit card को आराम से ले सकते हैं और इससे आप अपना सिविल स्कोर भी बना सकते हैं और बाद में आप किसी और भी बैंक का credit card ले सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे वर्चुअल कार्ड एक्टिवेट करने के लिए आ चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब आप यहाँ पे डन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो बताया जा रहा है कि जो फिजिकल कार्ड है वो यहाँ पे 10 दिन के अंदर ही डिलीवर आपके एड्रेस पे कर दिया जाएगा, तो आप यहाँ पे डन कर देंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको इसका डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखेंगे तो जो आपकी अवेलेबल लिमिट होगी वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे आपकी जो आउटस्टैंडिंग है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पर one card credit card apply कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा। अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन हो तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूले। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।